हेलो दोस्तों, जिन भी विद्यार्थियों का टारगेट SSC CPO 2023 है या फिर जो भी विद्यार्थी सीपीओ 2023 के अंदर दिल्ली पुलिस एसआई या फिर SI in CISF, BSF, ITBP, SSB या सीआरपीएफ, इन सभी को टारगेट करते हैं दोस्तों, उन सभी के लिए कंप्लीट स्ट्रेटेजी वीडियो दोस्तों मैंने बनाया है। दोस्तों SSC CPO के लिए आपको क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन चाहिए, तो दोस्तों जो भी ग्रेजुएट्स हैं, यानी कि जिसने भी बीए, बीएससी, बीटेक, बीकॉम जो कुछ भी कर रखा है, अगर आपकी ग्रेजुएशन दोस्तों नोटिफिकेशन आने से पहले तक आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाती है तो दोस्तों आप इस एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल हो। इसके अलावा दोस्तों जिन भी विद्यार्थियों का टारगेट दिल्ली पुलिस में एसआई है, उन सभी विद्यार्थियों को ड्राइविंग लाइसेंस की अलग से रिक्वायरमेंट होती है। तो दोस्तों जो भी विद्यार्थी दिल्ली पुलिस में जाना चाहते हैं, उनके पास अगर ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो उनको सलाह दी जाती है कि आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस निश्चित रूप से पहले ही बनवा लें, क्योंकि दोस्तों ड्राइविंग लाइसेंस आपको चाहिएगा और जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे, तो बिना डीएल के आपको सीधा ही रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। दोस्तों दिल्ली पुलिस के लिए आपको पता है कि जो भी फिजिकल क्राइटेरिया होते हैं, जो कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट या फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट जिसको बोलते हैं पीईटी एंड पीएसटी, तो दोस्तों इसके लिए अलग-अलग रिक्वायरमेंट आपके पास होती है। जैसे मेल्स के लिए दोस्तों अगर जो जनरली मेल होते हैं ना, जैसे बिना हिली एरिया के या फिर बिना एसटी के जितने भी मेल्स होते हैं ऑल ओवर इंडिया के, उन सभी के लिए जो हाइट है वो आपको पता है वन सेंटी, वन सेवेंटी सेंटीमीटर चाहिए, यानी कि 170 सेंटीमीटर आपकी मिनिमम हाइट होनी चाहिए। और चेस्ट का जो क्राइटेरिया है वो 85 से 80, 80 से 85, यानी कि 80 से 85 आपका होना चाहिए। 80 बिना फुलाए और फुलाने के बाद में 85 होना चाहिए, मतलब मिनिमम 5 सेंटीमीटर का एक्सपेंशन फुलाने पे होना ही चाहिए। इसके अलावा दोस्तों जो मेल कैंडिडेट हिली एरिया से बिलोंग करते हैं, हिली एरिया का मतलब जो गढ़वाल, कुमाऊं या जम्मू कश्मीर या फिर आसाम या नॉर्थ ईस्ट से बिलोंग करते हैं, उन सभी के लिए जो हाइट का क्राइटेरिया है वो 165 सेंटीमीटर है, यानी कि हाइट में उनको 5 सेंटीमीटर की छूट दी जाती है। जनरली जो कैंडिडेट होते हैं उनसे 5 सेंटीमीटर कम हाइट उनको चाहिए। इसके अलावा दोस्तों उनका जो चेस्ट का क्राइटेरिया है वो सेम है, 80 से 85 सेंटीमीटर। तो इसके अलावा दोस्तों जो भी एसटी कैटेगरी के मेल कैंडिडेट हैं उन सभी को जो हाइट है वो 162.5 सेंटीमीटर ही चाहिए, यानी कि साढ़े बासठ, एक सौ बासठ सेंटीमीटर है उनकी हाइट होनी चाहिए। और उनका जो चेस्ट का क्राइटेरिया है वो भी कम होता है, 80 से 85 नहीं होता है, उनको 77 टू 82 सेंटीमीटर ही चाहिए, यानी कि उनका जो चेस्ट का क्राइटेरिया है वो उसके अंदर थोड़ा सा रिलैक्सेशन इनको मिलता है। तो दोस्तों जिन भी विद्यार्थियों का टारगेट है सीपीओ, तो आपकी कम से कम आपके पास ये हाइट होनी चाहिए। अगर आपकी हाइट इतनी नहीं है या फिर आपका चेस्ट अगर आपको फुलाने में दिक्कत वगैरह होती है तो आप पहले से ही देख लेना, हाइट तो आपको चाहिए ही चाहिए।
इसके अलावा दोस्तों अगर फीमेल्स के लिए अगर हम बात करें महिलाओं के लिए, तो महिलाओं के लिए आपको पता है हाइट के अंदर छूट रहती है। तो जो भी फीमेल जनरली एरिया से बिलोंग करती हैं उनकी हाइट 157 157 सेंटीमीटर चाहिए, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। और जो फीमेल हिली एरिया से बिलोंग करती हैं, हिली एरिया का मतलब मैंने अभी आपको बताया कि जो भी गढ़वाल, कुमाऊं जैसे उत्तराखंड वगैरह है और जम्मू कश्मीर है या फिर नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं, इन सभी से जो फीमेल्स बिलोंग करती हैं उनको 155 सेंटीमीटर हाइट चाहिए। और जो फीमेल्स एसटी कैटेगरी की है उनको 152 सेंटीमीटर हाइट चाहिए। इसके अलावा दोस्तों फीमेल्स के लिए चेस्ट का कोई भी क्राइटेरिया नहीं होता है, यानी कि फीमेल का चेस्ट वहां पे मेजर नहीं किया जाता है। फीमेल्स का चेस्ट का कोई क्राइटेरिया नहीं होता है, सिर्फ हाइट का क्राइटेरिया होता है। उसके बाद में दोस्तों अगर आप फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट की बात करोगे, यानी कि जहां पे आपकी रनिंग होगी, हाई जंप होगा, लॉन्ग जंप होगा, वो सब आपको देखना है। तो दोस्तों जो मेल कैंडिडेट होते हैं, मेल कैंडिडेट के लिए आपको पता है कि जो रनिंग है वो 1600 मीटर की होती है और साढ़े छः मिनट का समय आपको दिया जाएगा इसके लिए, तो ये आप देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों जो 100 मीटर वाली जो रनिंग है ना, उसके लिए मेल्स को 16 सेकंड दिए जाते हैं, वो भी आप इसके अंदर देख सकते हो। हाई जंप के लिए आपको पता है तीन चांसेस के अंदर आपको 1.2 मीटर कूदना होता है, तीन में से अगर एक बार भी आप कूद गए तो आप क्वालिफाई हो। लॉन्ग जंप वही तीन चांस, 3.65 मीटर आपको लंबा कूदना होता है। शॉर्ट पुट तीन चांस होते हैं, आपको जो है वो फेंकना होता है, साढ़े चार मीटर शॉर्ट पुट आपको फेंकना होता है। फीमेल्स के लिए दोस्तों आपको पता है क्राइटेरिया थोड़ा सा कम हो जाता है, जो रनिंग है वो सिर्फ 800 मीटर की होती है और टाइम भी ज़्यादा दिया जाता है, जैसे चार मिनट फीमेल्स को दिए जाते हैं। और जो 100 मीटर की रनिंग है उसमें फीमेल्स को मेल से दो सेकंड ज़्यादा दिए जाते हैं, यानी कि यहाँ पे फीमेल्स को 18 सेकंड का समय दिया जाता है 100 मीटर की रनिंग के लिए। हाई जंप का दोस्तों आपको पता है कि पॉइंट नाइन मीटर का जंप होता है और तीन चांसेस वहां पे भी फीमेल्स को दिए जाते हैं। लॉन्ग जंप है उसमें भी तीन चांसेस और सिर्फ 2.7 मीटर का लॉन्ग जंप फीमेल्स के लिए होता है। इसके अलावा दोस्तों जो शॉर्ट पुट का जो क्राइटेरिया है वो सिर्फ मेल्स के लिए होता है, फीमेल्स के लिए शॉर्ट पुट का जैसा कोई भी क्राइटेरिया नहीं होता है। तो दोस्तों जो भी विद्यार्थी अगर सीपीओ के अंदर जाना चाहते हैं तो आज से और अभी से अपनी जो रनिंग है ना वो शुरू कर दो, क्योंकि दोस्तों 1600 मीटर की रनिंग साढ़े छः मिनट के अंदर कंप्लीट करना कोई छोटा टास्क नहीं है। तो कहने का मतलब आपको अपनी तैयारी अभी से शुरू करनी है। इसके अलावा 100 मीटर का जो स्प्रिंट है उसकी भी तैयारी आप कर सकते हो। हाई जंप और लॉन्ग जंप की तैयारी आपको निश्चित रूप से करनी ही पड़ेगी, क्योंकि तीन तीन चांसेस के अंदर आपको जैसे 3.65 मीटर लॉन्ग जंप होता है ना, ये लगभग बारह बारह फीट के लगभग होता है, तो आप सीधा कूद नहीं पाओगे। कहने का मतलब आपको तैयारी अभी से शुरू करनी है इसके लिए। दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर बात करें तो आपको पता है कि आपका जो नोटिफिकेशन है वो 22 जुलाई को आया था, तो 22 जुलाई को आपका नोटिफिकेशन आ गया, आपका फॉर्म भरना भी 22 जुलाई से शुरू हो गया और आपका जो प्री का एग्जाम है वो अक्टूबर के अंदर निश्चित रूप से होगा और 3 से 6 अक्टूबर के बीच में आपका एग्जाम हो ही जाएगा। डेट्स जो है वो पहले से ही एसएससी ने कैलेंडर निकाल के अप्रैल 2023 के अंदर ही आपको बता दी थी ये आपका नोटिफिकेशन कब आएगा और प्री का एग्जाम कब होगा। तो इसके बारे में तो आप निश्चिंत रहें कि आपका जो एग्जाम है वो निश्चित रूप से अक्टूबर के अंदर होगा ही होगा और अक्टूबर के फर्स्ट वीक के अंदर ही आपका एग्जाम हो जाएगा।
नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो दोस्तों आपको पता है कि इस बार वैकेंसी जो है वो पिछली बार से काफ़ी कम है, सिर्फ अट्ठारह सौ सड़सठ, अठारह सौ छिहत्तर है या सड़सठ, यही टोटल वैकेंसी है। और जिसमें से दिल्ली पुलिस की लगभग 102 के लगभग वैकेंसी है और बाकी सारी जो भी पोस्ट हैं वो अदर पोस्ट के अंदर जितने भी एसआई वगैरह हैं उन सभी की पोस्ट है। तो आप देख सकते हो। EXAM PATTERN की दोस्तों बात करें तो आपको पता है कि EXAM PATTERN इसके अंदर जैसे सीजीएल के अंदर होता है वैसे ही होता है, लेकिन थोड़ा सा नंबर ऑफ क्वेश्चन के अंदर इसके अंदर डिफरेंस हो जाता है। मैथमेटिक्स का आपको पता है कि 50 क्वेश्चन आएंगे, 50 मार्क्स का टोटल होगा, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। वैसा ही रीजनिंग के अंदर, जीके के अंदर और इंग्लिश के अंदर कि चार आपके सेक्शन आएंगे, चारों सेक्शन के 50-50 क्वेश्चन आएंगे और 50-50 मार्क्स के ही आपके ये होंगे। और इसके लिए दोस्तों पूरे पेपर के लिए, प्री के लिए आपको टोटल 2 घंटे का समय दिया जाएगा, यानी कि 2 घंटे के अंदर आपको आपके पूरे जो 200 क्वेश्चन हैं वो कंप्लीट करने हैं। कहने का मतलब आपका समय इसके अंदर ये दिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों सीपीओ के अंदर जो चेंज हुआ है ना वो यही हुआ है कि आपको जो निगेटिव मार्किंग है वो इस बार बढ़ा दी गई है, क्योंकि आज से पहले सीपीओ के अंदर जो निगेटिव मार्किंग थी वो 1/4 थी, यानी कि अगर आपको एक मार्क्स मिल रहा है और अगर आप निगेटिव करते हो तो आपका माइनस पॉइंट टू फाइव होता था। लेकिन दोस्तों अभी जो है वो सीपीओ ने निगेटिव मार्किंग चेंज कर दी है। निगेटिव मार्किंग आप देख रहे हो, अगर आप रॉन्ग करते हो तो माइनस का वन बाई थ्री आपकी निगेटिव मार्किंग होगी, तो आप इसका निश्चित रूप से ध्यान रखना। 200 नंबर का पेपर होगा आपका प्री का और 200 का ही मेंस होगा। तो दोस्तों आप निगेटिव का विशेष ध्यान रखना, क्योंकि निगेटिव है ना वही आपको पेपर अटेम्प्ट करने पर आपको पता चलता है कि जितने निगेटिव कर दिए उसका वन बाई थ्री तो आपका निगेटिव हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों पेपर सेकंड की बात करें तो आपको पता है ये मेंस का पेपर होगा और प्री के बाद में आपका फिजिकल होगा, उसके बाद में आपका मेंस का पेपर होगा। और पेपर सेकंड जो है वो कंप्लीटली इंग्लिश का पेपर होता है। आपको पता है सिलेबस बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है, तो पूरा का पूरा सिर्फ एक ही सब्जेक्ट आएगा, वो कि इंग्लिश आएगा। और इंग्लिश के 200 क्वेश्चन आएंगे, 200 मार्क्स के आएंगे, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का आएगा और 2 घंटे का समय ही आपको इसके लिए दिया जाएगा। कहने का मतलब प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक नंबर का होगा और आपकी निगेटिव भी है, इसके अंदर भी माइनस की वन बाई थर्ड ही होगी, यानी कि मेंस के अंदर भी निगेटिव सेम है जैसे प्री के अंदर है। दोस्तों आपका जो सिलेक्शन प्रोसीजर इसके अंदर होता है ना, वो सबसे पहले क्या होता है कि सबसे पहले तो आपका प्री का एग्जाम होता है, उसके बाद में आपकी कट ऑफ आती है, फिर फिजिकल एग्जाम होता है, फिजिकल के बाद में आपका मेंस होता है और मेंस के बाद में आपका मेडिकल होता है और उसके बाद में मेरिट आती है। तो दोस्तों इसका जो मेडिकल आता है ना वो थोड़ा सा हार्ड होता है। आपको पता है कि सीपीओ का मेडिकल थोड़ा सा हार्ड होता है। <coughs> मेरिट दोस्तों आपको पता है कि 200 का 200 नंबर का प्री हो गया और 200 का मेंस हो गया, तो 400 नंबर के अंदर से आपकी मेरिट बनती है। जैसे अगर आप कट ऑफ की बात करोगे ना, तो जैसे दिल्ली पुलिस एसआई के लिए तो आपको कम से कम दोनों पेपर के अंदर मिला के 300 से ऊपर मार्क्स तो चाहिए चाहिए, क्योंकि 300 से कम पे आपको दिल्ली पुलिस एसआई मिलना बहुत ही मुश्किल चांस होते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो सीआईएसएफ SI है, सीआरपीएफ है, उन सभी के लिए कट ऑफ धीरे धीरे कम हो जाती है, तो आप उसको भी देख सकते हो। कहने का मतलब अगर आपका टारगेट दिल्ली पुलिस एसआई है तो आपको 320 नंबर तो आपको टारगेट करना ही है। जैसे मैंने आपको यहाँ बताया ना कि आपका टारगेट क्या होना चाहिए, तो आपका टारगेट अगर आप दिल्ली पुलिस एसआई के अंदर जाना चाहते हो, जो कि सबकी ड्रीम पोस्ट होती है, तो आपको प्री के अंदर 200 में से 160 प्लस का टारगेट तो आपको करना ही करना है कि 200 में से 160 तो मेरे को लेके लेके आने हैं। उसके अलावा मेंस के अंदर भी आपको 200 में से 160, जो कि सोनली इंग्लिश का पेपर होता है, वहां पे आप आराम से लेके आ सकते हो, क्योंकि प्री और मेंस के बीच में काफी गैप होता है, तो वहां पे आप इंग्लिश की अगर आपने अच्छे से तैयारी नहीं भी की होती है तो भी आप अच्छे से प्रैक्टिस करके और दे सकते हो। और सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटेजी दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ, सारे सब्जेक्टों को कैसे कैसे पढ़ना है। स्टेप्स दोस्तों, जैसे आपका जो भी गोल है ना, तो आपको सीढ़ी बाय सीढ़ी चढ़ना होता है। ऐसे नहीं कि आप शुरुआत कर रहे हो और फिर एकदम से आपको गोल अचीव हो जाएगा। आपको सीढ़ी दर सीढ़ी चढ़ना होता है, पहले एक सीढ़ी, उसके बाद में दूसरी सीढ़ी, उसके बाद में तीसरी सीढ़ी। कहने का मतलब आपको सीढ़ी पर सीढ़ी चढ़ोगे ना, तभी जाकर आपको सफलता मिलेगी। तैयारी करने के लिए आपके स्टेप्स क्या होने चाहिए, तो सबसे पहले तो आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट होना चाहिए। सिलेबस भले ही आपने ऑनलाइन या ऑफलाइन जहीं से भी कंप्लीट किया हो, एक बार आपका सिलेबस आपके पास होना चाहिए। उसके बाद में आपके जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं उनकी आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए। प्रैक्टिस पीवाईक्यूज है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और रेगुलर आपको मॉक टेस्ट देने हैं, और मॉक टेस्ट भी आपको सिर्फ रिलेवेंट मॉक टेस्ट देने हैं, इररिलेवेंट मॉक टेस्ट आपको कभी भी नहीं देने हैं। इसके बाद में दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटेजी की अगर बात करें ना, तो सबसे पहले आपको पता है मैथमेटिक्स सब्जेक्ट है, और मैथमेटिक्स के अंदर अरिथमेटिक और एडवांस दोनों आपको पता है आते हैं। प्री के अंदर चूंकि आपको पता है सिर्फ मैथमेटिक्स एक अलग सब्जेक्ट आएगा, मेंस के अंदर तो होता नहीं है, तो आपको 50 क्वेश्चन आते हैं और 50 मार्क्स के होते हैं। तो कहने का मतलब आप सबसे पहले तो आपके खुद के आपके पास चैप्टर वाइज नोट्स इसके होने चाहिए। नोट्स अगर आपके पास नहीं है तो आप बना लो, भले ही ऑनलाइन कोर्स है या ऑनलाइन कैसे भी बना लो। लेकिन कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि सीनियर के या फिर फ्रेंड के नोट्स ले लेते हैं और उन्हीं से पढ़ते रहते हैं, जो कि एकदम गलत स्ट्रेटेजी है। आपको आपके खुद के नोट्स बनाने हैं, किसी भी सीनियर पे या फिर फ्रेंड पे विश्वास नहीं करना है, उसके नोट्सों से आपको कोई भी फायदा नहीं मिलेगा। ऑफलाइन की बात करें तो दोस्तों ऑफलाइन आपको पता है कि आपके आसपास में कोई भी रेप्यूटेड अगर कोचिंग वगैरह है ना आपके नियर बाई सिटी में, वहां पे जाके आप कोचिंग ज्वाइन कर लो और एक बार सिलेबस पूरा कर लो। ऑनलाइन मैथमेटिक्स के लिए देखो तो मेरे को पता है कि मैंने आपको पहले ही बता रखा है कि आभास सैनी सर के दो बैच आते हैं, स्पार्टन और सुपर हंड्रेड, तो इनमें से कोई भी आप एक बैच ज्वाइन कर लो। अगर आप जैसे सीपीओ की तैयारी करते हो तो मैं आपको बोलूंगा कि आप स्पार्टन ज्वाइन कर लो, प्री टू मेंस का बैच है, काफ़ी अच्छा इसके अंदर पढ़ाया जाता है और सब कुछ लगभग कवर करा दिया जाता है, तो यहाँ से आप एक बार कर लो। और अगर आप आभास सैनी सर से नहीं पढ़ना चाहते हो, आपने जैसे यूट्यूब से कभी अभिनय सर से या गगन सर से, भूतेश सर से, जिससे भी पढ़ा हो, तो आपको जो भी अच्छा लगता है वहां से पढ़ो।
लेकिन आपको एक बार सिलेबस पूरा करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सपोर्टिंग बुक की बात करें तो दोस्तों आपको पता है कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की आपको किरण की बुक ले लेनी है और उसी को सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करना है। और चैप्टर वाइज बुक है ना वो आती है किरण की, और 11,500 से ज़्यादा उसके अंदर क्वेश्चन होते हैं। और पूरे जैसे 2019, 20, 21, 22 जितने भी सीपीओज हुए हैं या सीजीएल, सी सीएचएसएल जितने भी हुए हैं, उन सभी में जितने भी क्वेश्चन आए हैं वो सारे उन्होंने चैप्टर वाइज और टाइप वाइज उसके अंदर दे रखे हैं। तो आपको क्या है कि चैप्टर वाइज क्वेश्चन करने हैं और उसमें भी टाइप वाइज आपको करने हैं, ताकि आप जब प्रैक्टिस करो तो आपका कोई भी टाइप छूटे नहीं, क्योंकि टाइप छूट जाता है फिर आपसे एग्जाम में वो जल्दी से बनता नहीं है। तो इसका भी ध्यान आपको स्पेशली रखना है। तो मैथमेटिक्स का दोस्तों मैंने आपको बताया है, ऑनलाइन करो या ऑफलाइन करो, आपके खुद के नोट्स आपके पास होने चाहिए और चैप्टर वाइज नोट्स आपको निश्चित रूप से बनाने ही है। किसी भी टीचर से पढ़ो, किसी भी ऑनलाइन सोर्स से पढ़ो, चैप्टर वाइज नोट्स आपके पास होने चाहिए, उनकी प्रैक्टिस करो। और बुक मैंने आपको बता दी किरण वाली बुक, ठीक है दोस्तों। इसके बाद में दोस्तों इंग्लिश की बात करें तो दोस्तों मैं खुद इंग्लिश के अंदर हमेशा से टॉप स्कोरर रहा हूं। जैसे आप देख रहे होगे एसएससी एमटीएस 2021 के अंदर मेरा जो स्कोर था वो इंग्लिश के अंदर 50 आउट ऑफ 50 था, और सीएचएसएल 2021 के अंदर भी मेरा जो स्कोर था प्री के अंदर वो 50 आउट ऑफ 50 था। सीजीएल 2022 के अंदर आपको पता है मेंस के अंदर मेरा जो स्कोर था वो 119 आउट ऑफ 135 था, यानी कि आपको पता है मैं सीजीएल 2022 से सिलेक्टेड हूँ और यहाँ पे मेरा इंग्लिश के अंदर सबसे अच्छा स्कोर सिर्फ इंग्लिश के अंदर ही था। और मैं खुद एक हिंदी मीडियम का स्टूडेंट हूँ, तो जो भी स्टूडेंट अगर हिंदी मीडियम से है सोचते हैं कि मेरे को इंग्लिश में स्कोर नहीं कर सकते, निश्चित रूप से दोस्तों आप कर सकते हो, सिर्फ आपको राइट स्ट्रेटेजी की जरूरत होती है। दोस्तों इंग्लिश के अंदर आपको पता है कि आपके तीन सेक्शन होते हैं, वोकेब, ग्रामर और आरसी या फिर रीडिंग वाला पार्ट। दोस्तों आप जितना भी वक्त लगाओ ना, उसमें से आप अगर अपना 40% टाइम वोकेब पे लगाओगे, 20% टाइम ग्राउंड पर ग्रामर पे लगाओगे और 40% टाइम रीडिंग पे लगाओगे, तो आप निश्चित रूप से इसके अंदर सफलता ले जाओगे। और वोकेब के अंदर मैंने आपको बताया है कि आप कोई भी बुक ले लो, जैसे ब्लैक बुक ले लिया अगर आपके पास है तो, या फिर नीतू मैम की जो वॉल्यूम वन वाली बुक है वोकेब स्पेशली, वो आप ले सकते हो। और प्रीवियस ईयर पेपर में जितनी भी वोकेब आई हो ना, उन सबको तो आपको बिल्कुल एकदम से छान के जाना है, पूरा पढ़ के जाना है अच्छे से। और डेली वोकेब का टारगेट आपको एक बनाना है कि मेरे को डेली 50 वर्ड पढ़ने हैं, 100 वर्ड पढ़ने हैं, और उसमें से भी आप डिवाइड कर लो कि मेरे को जैसे 50 100 पढ़ने हैं तो 100 में से मैं 20 सिनोनिम पढ़ूंगा, 20 एंटोनिम पढ़ूंगा, 20 वन वर्ड पढ़ूंगा या 20 ईडियम पढ़ूंगा। ऐसे आपको इनका सारा पढ़ना है। कहने का मतलब ग्रामर की बात करें तो दोस्तों ग्रामर आपको पता है कि बहुत ज़्यादा ग्रामर इसके अंदर आती नहीं है, सिर्फ मेंस के अंदर आप अलग से पढ़ लेना। तो अगर ग्रामर की बात करें तो ग्रामर के कुछ 120 के लगभग रूल हैं और निमिषा बंसल मैम का एक वीडियो पड़ा हुआ है यूट्यूब पे, सिर्फ वो वीडियो कर लेना, सारे रूल अपने आप हो जाएंगे। और उसके बाद में प्रैक्टिस आपको करनी है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों से आपको प्रैक्टिस करनी है। रीडिंग सेक्शन की बात करें दोस्तों, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम स्टूडेंट को यही आती है, क्योंकि आपके जो पीक्यूआरएस होते हैं, क्लोज टेस्ट होते हैं, इनके अंदर रीडिंग अगर आपकी अच्छी होगी तभी आप क्वेश्चन बना सकते हो। और मेंस के अंदर तो इसका स्पेशल रोल होता है, क्योंकि मेंस के अंदर आपको पता है कि लगभग आपके 50 से 60 मार्क्स है ना, वो सीधे सीधे रीडिंग पे बेस्ड होते हैं। तो आप शुरुआत करने के लिए क्या कर सकते हो कि कोई भी इंग्लिश की मैगजीन आपके पास हो, या फिर अगर आपके नियर बाई एरिया में कोई भी इंग्लिश का न्यूज़पेपर आपको इजीली अवेलेबल हो जाए, टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया, द हिंदू हो गया, या फिर कोई और भी न्यूज़पेपर आपको अगर अवेलेबल हो जाए तो आप उसको पढ़ा करें, ये आपके लिए बेस्ट रहेगा। और डेली कम से कम एक घंटा तो आपको रीडिंग करनी है, ये आप अपना एक टारगेट बना लीजिए। शुरुआत करने के लिए आप कर सकते हैं कि जो भी सिक्स से लेकर टेंथ क्लास की जो भी एनसीईआरटी है इंग्लिश मीडियम वाली, वहां से आप शुरुआत कर सकते हो। सपोर्टिंग बुक की बात करें तो मैंने आपको वोकैब के लिए बताई है, या तो ब्लैक बुक ले लो या फिर नीतू मैम की कोई भी बुक ले लो। और प्रैक्टिस के लिए आपको एमबी पब्लिकेशन की जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होती है वो बुक आप ले लो, अजय सिंह उसके राइटर हैं, काफ़ी अच्छी बुक है। और या फिर किरण की भी पीआईक्यू आप ले सकते हो। किरण की बुक तो दोस्तों आपको पता ही है एसएससी के लिए हमेशा ही बेस्ट होती है। उसके बाद में दोस्तों जीके एंड करंट की बात करें तो जीके एंड करंट आपको पता है सबसे ज़्यादा धोखेबाज सब्जेक्ट होता है और सबसे ज़्यादा मार्क्स कम भी यहीं पे आते हैं। एसएससी की जो भी तैयारी करता है उसको सबसे ज़्यादा दिक्कत जीके के अंदर ही आती है। तो स्टेटिक जीके है और करंट है। स्टेटिक जीके में आपको पता है कि आपके पास कोई भी एक सपोर्टिंग बुक तो होनी चाहिए, जैसे किरण की आपने बुक ले ली तो आप उस बुक से पढ़ो, या फिर आपके खुद के नोट्स भी चैप्टर वाइज छोटे छोटे नोट्स है ना, जैसे कोई भी टॉपिक हो गया स्टेटिक का, उसके आपके पास छोटे छोटे नोट्स रहेंगे तो आप वहां से उसको आराम से रिवाइज कर सकते हो। चैप्टर वाइज नोट्स आपके जरूरी हैं। और आपकी कोचिंग में अगर आपने कहीं भी पढ़ा है, आपने कोचिंग कर रखी है, उसमें जीके आपका पढ़ा हुआ है, तो वहां से आप उसको रिवाइज करो, वो और भी बेटर रहेगा। सब्जेक्ट आपको पता है दोस्तों, हिस्ट्री है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, साइंस है, जितने भी सब्जेक्ट होते हैं सारे सब्जेक्ट से क्वेश्चन आते हैं। अगर आपने जैसे कभी भी कोई भी बुक रेफरेंस नहीं करी है, जैसे कुछ ने क्या है, कुछ किरण ले लेता है या फिर कोई और कोई बुक ले लेता है, लेकिन अगर आपने बुक नहीं ली है तो आपको मैं बुक सजेस्ट करता हूँ जिसके अंदर क्या है कि एकदम शॉर्ट वे में सब कुछ बता रखा है। जैसे 20 से 25 पेज के अंदर आपकी पूरी हिस्ट्री दे रखी है, 20 से 25 पेज के अंदर ही आपकी पूरी पॉलिटी दे रखी है, 15-20 पेज के अंदर आपकी पूरी ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, सब कुछ ऐसे छोटे छोटे मतलब 20 से 25 पेज के अंदर दे रखी है सारे। तो दिग्दर्शन करके एक बुक आती है और ये जो बुक है ना वो यूपीएससी वाले पढ़ते हैं, आप देख सकते हो जेके चोपड़ा राइटर की बुक है और फ्लिपकार्ट पे, अमेजन पे कहीं पे भी आप सर्च करोगे वहां पर आपको मिल जाएगी। तो आप ये बुक ले सकते हो अगर सपोर्टिंग बुक आपको जीके के लिए चाहिए तो। स्टैटिक जीके और इसके अंदर करंट भी दिया होता है, जैसे अगर आप लेटेस्ट वर्जन लोगे तो आपको करंट भी इसके अंदर मिल जाएगा, मार्च या अप्रैल 2023 तक का करंट इसके अंदर मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों करंट अफेयर्स की बात है तो करंट अफेयर्स के लिए आपको बहुत ज़्यादा बोदर होना नहीं है, क्योंकि एग्जाम के अंदर मुश्किल से 3 या 4 प्रश्न आते हैं और उनका भी कोई जरूरी नहीं कि आप बना ही लो।
कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि डेली उसके नोट्स बनाते हैं, तो डेली वाला तो बिल्कुल गलत काम है, वो तो करना नहीं है। डेली करंट की क्लास में नहीं लेनी है और डेली पीडीएफ ही नहीं पढ़ना है। इससे अच्छा तो आपकी आप मंथली पढ़ो, मंथली सबसे बेस्ट रहेगा। अगर आप मंथली पढ़ते हो ना, या फिर मंथली कोई भी पीडीएफ पढ़ते हो, वो बेस्ट रहेगा। या फिर आप एग्जाम से पहले सुपर करंट अफेयर करके बुक आती है आभास सैनी सर की, सिर्फ वो पढ़ लो, उससे आपका काम हो जाएगा। क्योंकि आपको क्या है कि अगर आप करंट रोज पढ़ोगे ना, एक एक डेढ़ घंटा रोज खराब करोगे, उससे कोई फायदा नहीं होने वाला आपका। इससे अच्छा आप मंथली पढ़ो या फिर मंथली पीडीएफ आप कहीं से भी ले लो। जैसे राहुल मिश्रा सर है ना, डीसीए बाई राहुल मिश्रा सर, उन्होंने अपने चैनल पे जलजला करके वो डालते हैं, वहां से आप पढ़ लो। उसके बाद में दोस्तों अगर रीजनिंग की बात करें तो आपको पता है रीजनिंग के अंदर कोई बहुत कंपटीशन होता नहीं है। सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की जिन चैप्टर में आपको दिक्कत आती है उनकी आप प्रैक्टिस करो। इसके अलावा आप अगर मॉक्स लगाओगे ना, वहां से ही आप रीजनिंग को तो उड़ा दोगे। तो रीजनिंग का कोई बहुत ज़्यादा कंपटीशन इसके अंदर है नहीं, आप आराम से कर लोगे। रीजनिंग के तो आप खुद भी बात से होते ही हो, जो भी सीजीएल वगैरह सीएफओ की तैयारी करता है तो रीजनिंग तो उसको आती आती है, आप देख सकते हो। तो दोस्तों इसके मैंने आपको बताई है स्ट्रेटेजी, वो आप ध्यान में रखना। सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटेजी मैंने आपको बताई है चारों सब्जेक्ट की। उसके बाद में दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आती है वो आते हैं आपके मॉक्स। क्योंकि दोस्तों मॉक्स अगर आप नहीं लगाओगे तो भले आपने कितना भी सिलेबस किया हो, कितनी भी पढ़ाई की हो, वो कोई काम नहीं आने वाली। अगर आप अपनी पढ़ाई को, अपनी प्रैक्टिस को मॉक्स के अंदर इंप्लीमेंट ही नहीं कर पा रहे हो ना, तो आप एग्जाम में भी नहीं कर पाओगे। तो कहने का मतलब मॉक्स लगाना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मस्ट है। तो डेली मॉक्स कौन किसको लगाने चाहिए? तो दोस्तों अगर आपने एक बार आपका सिलेबस रफली 70 टू 80% भी सिलेबस आपने एक बार अगर पूरा कर लिया ना, तो फिर आप डेली मॉक्स लगाना शुरू कर दो। रोज का एक मॉक तो आपको लगाना ही है। उसके बाद में वीकली मॉक्स किसको लगाना चाहिए? तो अगर जैसे आज से आपने शुरुआत करी है और आपने आज कोई भी चैप्टर पढ़ा, कोई भी टॉपिक पढ़ा, जैसे मैथमेटिक्स के अंदर आपने कुछ भी पढ़ा, उसी का आप वीकली टेस्ट लगाओ, मॉक टेस्ट लगाओ, और सेक्शनल मॉक टेस्ट आपको जरूर लगाने हैं। कोई भी चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया, उसका सेक्शनल जो भी टेस्ट बनता है ना, वो आप लगाओ। जैसे आपने मैथमेटिक्स के अंदर कोई चैप्टर पढ़ा, उसका सेक्शनल टेस्ट लगा लिया, जीके के अंदर कोई चैप्टर पढ़ा, उसका सेक्शनल टेस्ट आपने लगा लिया। और टेस्ट बुक जो है ना, टेस्ट बुक पे आपको सारे के सारे सेक्शनल टेस्ट आपको मिल जाएंगे और वहीं से आपको प्रैक्टिस करनी है। यानी कि टेस्ट आपको टेस्ट बुक के सबसे ज़्यादा रिलाई करने हैं। और जब आपकी एग्जाम होगी, जैसे प्री का एग्जाम आपका अक्टूबर है, तो अक्टूबर से दो महीने पहले आपको प्रीवियस ईयर में जितने भी पेपर आए हुए हैं उन सभी के मॉक टेस्ट लगाना शुरू कर देने हैं। कहने का मतलब दो महीने एग्जाम से पहले आपको मॉक टेस्ट शुरू कर देने हैं आपके एग्जाम के। और कितने मॉक्स दें? तो दोस्तों ये कोई फिक्स क्राइटेरिया नहीं होता है। मैंने ऐसे ऐसे स्टूडेंट देखे हैं जो 10-10, 20-20 मॉक्स लगा के भी बहुत अच्छी रैंक ले जाते हैं, और कुछ ऐसे भी हैं जो 500 500 400 400 मॉक्स लगा के भी है ना, कोई अच्छी रैंक उनकी नहीं आ पाती है। तो कहने का मतलब यह है कि मॉक्स कितने लगाए इससे ज़्यादा डिपेंड आप पे पड़ता है कि मॉक्स का एनालिसिस आपको कैसे करना है, उस पर डिपेंड करना है। जैसे आपने कोई भी एक मॉक्स लगाया और उसके अंदर आपका स्कोर कम आया, तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले आपका स्कोर कम आएगा, आपको देखना है कि आपका जो भी वीक चैप्टर है ना, इसके अंदर कौन से वीक, कौन सा चैप्टर है जो वीक रहा है, कहाँ पे मेरे मार्क्स कम आए, उसके ऊपर ध्यान देना है। कहना है मतलब मॉक्स का आपको प्रॉपर प्रत्येक क्वेश्चन का एनालिसिस करना है।
एक बार आपने क्वेश्चन देखा वो आपको नहीं आया या फिर उसके अंदर ज़्यादा टाइम लगा तो क्यों लगा, वो भी आपको देखना है। कई बार क्या होता है, आप क्वेश्चन बना लेते हो लेकिन उसके अंदर लगना चाहिए एक मिनट, आप लगा रहे हो उसके अंदर दो मिनट या ढाई मिनट, तो वो क्वेश्चन बनाना ना बनाना बराबर हो गया। तो मॉक्स के अंदर आपको ये देखना है कि किस क्वेश्चन में आपको कितना टाइम लग रहा है, ऐसा कौन सा चैप्टर है जहां से क्वेश्चन बनाने में मेरे को दिक्कत आ रही है या फिर जहां से क्वेश्चन नहीं बन रहा है। <coughs> उन सभी चैप्टर को आपको आइडेंटिफाई करना है और उनके सारे के सारे जितने भी टॉपिक है ना उसको रिवाइज कर लेना है। आपने जैसे आपने तीन चार टॉपिक उठाए, जीके के उठाए, हाँ भाई इनमें के अंदर मेरे को दिक्कत आई है, तो उन सबको रिवाइज कर डाला। मैथमेटिक्स के अंदर आपका कोई चैप्टर उसके अंदर दिक्कत आई एडवांस में या फिर अर्थमेटिक में, उसको आपने रिवाइज कर लिया। कहने का मतलब आपको रिवाइज करना है। उसके बाद में जितने भी उस पर दोबारा से प्रीवियस ईयर आए हुए ना वो सारे देने हैं और फिर से मॉक्स देना है, और फिर से मॉक्स के अंदर दूसरा मॉक्स देना है जिसमें आपको उस चैप्टर से संबंधित प्रश्न सोल्व करने की कोशिश करनी है कि अगर आप दोबारा में सोल्व कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो। तो दोस्तों यही स्ट्रेटेजी आपकी होती है। आपकी जो भी वीकनेस है उसको आइडेंटिफाई करो, रिवाइज टॉपिक को रिवाइज करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ, दोबारा से मॉक्स दो। कहने का मतलब मॉक्स रिवीजन, मॉक्स रिवीजन, यही आपकी टारगेट होना चाहिए और यही एक तरीका है जिससे आप मैक्सिमम मार्क्स स्कोर कर सकते हो। मॉक्स लगाने से ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, मॉक्स कैसे लगाना है, मॉक्स का एनालिसिस कैसे करना है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इसके अलावा दोस्तों आपको पता है कि रिवीजन है वो आपकी सफलता का मंत्र होता है। रिवीजन के बिना कुछ भी नहीं है। आपने कितना भी पढ़ा है कितना नहीं पढ़ा है उससे मतलब नहीं होता है। अगर आप एक बार आपने 70 से 80% सिलेबस कर लिया, उसके बाद में आप मॉक टेस्ट और रिवीजन से अपनी जो बेस्ट है वो दे सकते हो। जैसे कुछ स्टूडेंट क्या होता है, एक बार रिवीजन किया तो एक बार रिवीजन किया तो आपको पता है कि आपके मार्क्स है ना वो 90 से 100 के बीच में ही आने, क्योंकि रिवीजन एक बार आपने किया है आपको चीज़ें याद ही नहीं हुई अभी, तो आपके मार्क्स अच्छे आएंगे भी नहीं। दो बार तीन बार रिवीजन आप करोगे, चार बार रिवीजन करोगे, पांच बार रिवीजन करोगे, तो जैसे जैसे आप रिवीजन करोगे ना वैसे वैसे आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे। दोस्तों मैं ऐसे ऐसे स्टूडेंट को जानता हूं जिन्होंने एक एक जैसे मैथमेटिक्स से हो गया उनके नोट्स बनाए हुए हैं या इंग्लिश के नोट्स बनाए हुए हैं, उनका कम से कम 20-20 25-25 बार रिवीजन कर देते हैं और उनके जब मार्क्स आते हैं ना वो हमेशा उन्होंने कैसा भी पेपर दिया हो, कितना भी हार्ड दे दो, कैसा भी दे दो, किसी भी प्लेटफॉर्म का दे दो, टेस्ट बुक का भले दे दो, ओली बोर्ड का, ओली बोर्ड का दे दो, सुपर मॉक्स का दे दो, कहीं का भी दे दो, उनके मार्क्स है ना वो हमेशा ही अच्छे आते हैं। मतलब 160 प्लस तो वो ऐसे ही स्कोर कर देते हैं और मैथमेटिक्स के अंदर तो पूरे के पूरे मार्क्स हमेशा लेके आते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि आपका रिवीजन है ना उससे आपको सारी सारी चीज़ों के शॉर्टकट पता चलते जाते हैं और क्वेश्चन को आप कम समय में अटेम्प्ट कर सकते हो। तो दोस्तों यही स्ट्रेटेजी आपके होनी चाहिए। तो दोस्तों जिन भी विद्यार्थियों ने CPO 2023 को टारगेट किया हुआ है, ये वीडियो दोस्तों आपके लिए रामबाण है। तो दोस्तों thank you, all the best.